लॉकडाउन में सड़कों पर टहलने की सजा धारा एक सौ अट्ठासी। लॉकडाउन में बेवजह बाइक चलाने की सजा चालान। लॉकडाउन में बिना कागज गाड़ी घुमाने की सजा सीज। लॉकडाउन के नियम तोड़ने की सजा मुकदमा। अब तक लॉकडाउन के कई रूप आपने देखे, अब ये रूप भी देखिए। लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ पुलिस ने बड़ी तादाद में मुकदमे दर्ज किए हैं। लाखों वाहनों का चालान किया गया है और हजारों वाहनों को सील किया गया है।
नहीं, जब कोई अपराध होता है तब मुकदमा दर्ज करना आवश्यक होता है। और वैसे भी कोरोना के काल में अगर मुकदमा भी सरकार दर्ज न करे तो आदमी जो कानून है उसका उल्लंघन करेगा।
नियमों की अनदेखी जनता को बहुत भारी पड़ी है, क्योंकि पच्चीस मार्च से लेकर अब तक ऐसे हजारों केस फाइल किए जा चुके हैं जिनमें लोग बेवजह ही पैदल या वाहनों के साथ सड़कों पर आए हैं। बड़ी संख्या में नए केस आ जाने से अदालतों पर भार बढ़ गया है।
देखिए, जाहिर तौर पर कोर्ट के ऊपर वर्कलोड पहले से भी था और जिस तरह से ये जो छोटे मोटे जो केसेस की बाढ़ आ गई है कि लॉकडाउन पीरियड्स का जो उल्लंघन करने में लोगों की व्हीकल्स को सीज़ किया गया है और केसेस रजिस्टर हुए हैं ख़ासतौर से सेक्शन एक सौ अठासी के तहत, तो कहीं ना कहीं ये कोर्ट की जो पहले की पेंडेंसी है उसको अफेक्ट करेंगे।
उत्तर प्रदेश की अदालतें पहले ही पेंडिंग केसों के बोझ तले दबी हुई हैं। दशकों से हजारों लाखों केस सूबे की अदालतों में अटके हुए हैं। अब ऊपर से लॉकडाउन में हजारों नए मामले आने से अदालतें कैसे इन केसों का निपटारा करेंगी? अदालतें कितने समय में नए मुकदमों को फाइल करेंगी? सवाल यही कि क्या भरमार मुकदमों को सुलझाने के लिए अदालतें तैयार हैं? Bureau report, R nine T V.
तो क्या वाकई लॉकडाउन में जो केस आए हैं उनकी सुनवाई के लिए हमारी अदालतें तैयार हैं? नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य और आप देख रहे हैं मुकदमा Virus. लॉकडाउन का चौथा चरण चल रहा है। सरकार ने इस लॉकडाउन में कई तरह की रियायतें दे रखी हैं। सुबह सात बजे से लेकर शाम सात बजे तक कहीं भी आ जा सकते हैं, लेकिन लॉकडाउन वन में ऐसी रियायतें नहीं थी। उस वक्त सिर्फ जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को बाहर निकलने की इजाजत मिली थी। बावजूद इसके उस समय हजारों लोग घर से बाहर निकले, जिन पर पुलिस ने कानूनी कार्रवाई की है।
क्या जाने अनजाने में सूबे के हजारों लोग ऐसा अपराध कर बैठे हैं जिसकी सजा आने वाले वक्त में कोर्ट के जजों को झेलनी पड़ सकती है? लॉकडाउन में जनता की अनदेखी और लापरवाही क्या जजों की आफत बढ़ाने जा रही है? ये सवाल इसलिए क्योंकि न्यायालयों की चौहद्दियों में पहले ही लाखों केस पेंडिंग चल रहे हैं, हजारों पद खाली पड़े हैं, एक जज के पास लाखों की संख्या में केस पेंडिंग पड़े हैं। ऐसे वक्त में जब जजों के ऊपर पहले ही काम का भारी दबाव है, उसमें नए केसेस का जल्दी निपटारा कैसे होगा?
दूसरा, जितने मुकदमे दर्ज हुए हैं उससे ऑलरेडी दो महीने से कोर्ट्स बंद हैं, पहले के इतने पेंडिंग मुकदमे हैं, उसके बाद ये सारे मुकदमों की भी सुनवाई होगी तो एक अनड्यू प्रेशर भी बहुत बढ़ेगा।
दरअसल लॉकडाउन की शुरुआत से ही पुलिस जनता को घरों में रहने के लिए जागरूक कर रही है। लाउडस्पीकर से लेकर मोबाइल मैसेज के जरिए पुलिस ने लोगों से घरों में रहने की अपील की, मगर इस लॉकडाउन में हजारों लोग ऐसे भी रहे जिनका पुलिस ने चालान काटा।
नहीं, जब कोई अपराध होता है तब मुकदमा दर्ज करना आवश्यक होता है। और वैसे भी कोरोना के काल में अगर मुकदमा भी सरकार दर्ज न करे तो आदमी जो कानून है उसका उल्लंघन करेगा।
लॉकडाउन में जनता के बीच बाहर निकलने पर कानूनी कार्रवाई का डर बना रहे, इसलिए पुलिस ने तेजी से चालान की प्रक्रिया अपनाई। पुलिस के इस कदम के चलते पच्चीस मार्च से तेईस मार्च तक लाखों वाहनों पर कार्रवाई की गई। लॉकडाउन के दो महीने में पुलिस ने बारह लाख सोलह हजार एक सौ तेईस वाहनों के चालान काटे। इस दौरान पुलिस ने पैंतालीस हजार तीन सौ छियालीस वाहनों को सीज किया।
वाहनों पर कार्रवाई के अलावा पुलिस ने लॉकडाउन में बेवजह बाहर निकलने वाले लोगों पर भी कार्रवाई की। लॉकडाउन के दौरान पूरे देश में धारा एक सौ चौवालीस लागू है। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति धारा एक सौ चौवालीस का उल्लंघन करता है तो पुलिस उस पर धारा एक सौ अट्ठासी लगाकर कार्रवाई कर सकती है। लॉकडाउन के शुरुआत में अधिकांश लोग इस कानूनी धारा से अनजान थे। धारा एक सौ चौवालीस तोड़ने पर किसी कानूनी कार्रवाई से जूझना भी पड़ सकता है। इस बात से अनजान हजारों लोग बाहर निकले तो पुलिस ने उन पर कानूनी शिकंजा कस दिया। यूपी पुलिस ने पच्चीस मार्च से तेईस मई तक छप्पन हजार सात सौ बावन लोगों पर धारा एक सौ अट्ठासी के तहत मुकदमा दर्ज किया। पच्चीस मार्च से तेईस मई तक लॉकडाउन उल्लंघन से जुड़े तेरह लाख अट्ठारह हजार दो सौ इक्कीस केस सामने आए। अब सवाल ये उठता है कि लॉकडाउन की अवधि में आए इन केसों का निपटारा कैसे किया जाएगा। इस सवाल के जवाब में कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने बताया कि धारा एक सौ अट्ठासी के तहत दर्ज किए गए मुकदमे एक तय समय के लिए होते हैं। प्रशासन स्तर पर ही इनकी जांच कर इन्हें समाप्त किया जा सकता है।
अभी जब लॉकडाउन के दौरान जो धारा एक सौ अट्ठासी के तहत लगभग छप्पन हजार मुकदमे दर्ज हुए हैं, करीब बारह लाख वाहनों के चालान हुए हैं, क्योंकि पहले से कोर्ट में काफ़ी।
दरअसल धारा एक सौ अट्ठासी के जो मुकदमे हैं एक सौ चौवालीस के उल्लंघन के, वो एक टाइम पीरियड के लिए होते हैं, उनका परीक्षण करके वो समाप्त हो जाएंगे। लेकिन जो मुकदमे वकील एक्ट के या अन्य मुकदमे हैं उनको हम बिंदुवार और मुकदमेवार समीक्षा करेंगे। यदि कोई मुकदमा राजनीतिक दुर्भावना के तहत दर्ज हुआ तो उसको हम खत्म करेंगे।
अगर प्रशासन स्तर पर ही केस समाप्त किया जाए तो क्या उसके लिए आरोपी को जुर्माना चुकाना होगा? इस सवाल पर कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने बताया कि ए डी एम के पास अधिकार है कि बिना किसी दंडात्मक कार्रवाई के केस को निपटा सकते हैं।
एक सौ अट्ठासी जो होता है धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन में दर्ज होता है। एस डी एम को यह अधिकार है उसका परीक्षण करे, उसको समाप्त करे। ये कोई बहुत आ, मतलब दंडात्मक कार्रवाई नहीं है, ये केवल एक निरोधात्मक कार्रवाई है।
अगर किसी वजह से प्रशासन स्तर पर कोई केस नहीं सुलझ पाता है, मामले का कोर्ट जाना तय है। ऐसी स्थिति में अदालतों पर काम का बोझ बढ़ सकता है। लॉकडाउन में आए केसेस से अदालतों पर दबाव न बढ़े, इसके लिए वकील अशोक पांडे कहते हैं कि अगर सरकार इन केसेस को वापस ले ले तो शायद अदालतों को काम का प्रेशर न झेलना पड़े।
लेकिन सरकार को ये चाहिए कि जब ये कोरोना का संकट खत्म हो जाए तो ऐसे जितने मुकदमे इस दौरान दर्ज हुए हैं उनको सबको वापस ले ले, जिससे अदालत के ऊपर उसका बोझ न पड़े।
हालांकि वकील अशोक पांडे कहते हैं कि पुलिस और डॉक्टर की टीम पर हमला करने के आरोप में जिन लोगों पर धारा एक सौ अट्ठासी के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है, उन पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं, बहुत गंभीर मैटर्स को छोड़कर कुछ गंभीर मैटर्स में जहाँ पर ज़्यादा उल्लंघन हुआ है, मानो डॉक्टरों के साथ जहाँ मारपीट हुई है, जहाँ वो हुए, अगर अगर उससे संबंधित कोई मैटर आए तो उनमें तो प्रोसिक्यूशन भी होना चाहिए, कुछ सजा भी होनी चाहिए।
अशोक पांडे के साथ साथ हाईकोर्ट के वकील नूतन ठाकुर का भी मानना है कि पहले ही सूबे के जजों के सामने लंबित केसेस का पहाड़ खड़ा है। ऐसे में अगर सरकार ने अपने स्तर पर मामलों को खत्म नहीं किया तो न्यायपालिका के सामने स्थिति गंभीर हो सकती है। Bureau report, R nine T V, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
कहा जाता है देरी से मिलने वाला इंसाफ इंसाफ नहीं होता। जजों की कमी के कारण न्यायपालिका के काम करने की रफ्तार काफी धीमी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक देश में जिस तरह से केसों का निपटारा हो रहा है, अगर ऐसे ही चलता रहा तो देश में जितने भी पेंडिंग केस हैं उनके निपटाने में तीन सौ चौबीस साल लग सकते हैं।
तीन करोड़ से ज्यादा केसेस पेंडिंग है इस देश के अंदर, और कुल मिलाकर जज कितने? इक्कीस हजार। यानी देखा जाए तो एक लाख लोगों पर एक जज। डेट पे डेट पड़ती रहती है, है जी, लोग आते रहते हैं, हताश होकर घर जाते रहते हैं।
इसमें कोई दो राय नहीं कि इंसाफ में देरी के पीछे जजों की कमी सबसे बड़ा कारण है। इंसाफ की आस में इंसान अदालत की चौखट तक जाता है और तारीखों के माया जाल में फंस जाता है।
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड, इंसाफ नहीं मिला। मिली है तो सिर्फ ये तारीख।
ऐसा नहीं कि तारीखों के तिकड़म में सिर्फ फरियादी पिसते हों। देश के तमाम जज बार बार तारीख के झंझट से छुटकारा पाना चाहते हैं। इसके लिए कई पूर्व न्यायाधीश जजों की कमी के संबंध में सरकारों को पत्र लिख चुके हैं, लेकिन समस्या जस के तस है। जजों की कमी से केस लंबित होते हैं और इंसाफ देर से मिलता है।
देखिए, जाहिर तौर पर कोर्ट के ऊपर वर्कलोड पहले से भी था और जिस तरह से ये जो छोटे मोटे जो केसेस की बाढ़ आ गई है कि लॉकडाउन पीरियड्स का जो उल्लंघन करने में लोगों की व्हीकल्स को सीज़ किया गया है और केसेस रजिस्टर हुए हैं ख़ासतौर से सेक्शन एक सौ अठासी के तहत, तो कहीं ना कहीं ये कोर्ट की जो पहले की पेंडेंसी है उसको अफेक्ट करेंगे। लेकिन एक गौर करने वाली बात यह है कि ये ट्रिवियल नेचर के केसेस होते हैं, समरी ट्रायल्स होते हैं जिसमें इनको एडमोनिश कर दिया जाता है या फाइन करके इन केसेस को निपटाया जा सकता है।
भारी संख्या में दर्ज किए गए मुकदमों पर हाईकोर्ट की वकील नूतन ठाकुर का मानना है कि किसी भी व्यक्ति ने लॉकडाउन तोड़ने की मंशा से नियमों का उल्लंघन नहीं किया होगा, इसलिए गैर जरूरी मामलों को खत्म कर देना चाहिए।
कई बार ऐसे ज़्यादातर मुकदमे पुलिस के द्वारा दर्ज कराए गए, लोगों के द्वारा जो कहा गया कि वो लॉकडाउन का उल्लंघन कर रहे हैं, तो उनकी मंशा कोई ऐसी लॉकडाउन उल्लंघन की नहीं थी, परिस्थितियां ऐसी थी जिसकी तहत कई बार न चाहते हुए भी, जैसे अपराध शास्त्र में ये कहा गया कि आपका अपराध करने का उद्देश्य भी हो, तो किसी भी, मुझे नहीं लगता कि जो भी बाहर निकले घर से तो उनका कोई अपराध करने का इरादा या उद्देश्य था।
लॉकडाउन में आए मुकदमों को खत्म करने के पीछे वकील नूतन ठाकुर का ये भी तर्क है कि कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने लॉकडाउन का उल्लंघन नहीं किया, फिर भी उनका चालान काटा गया।
इम्प्लीमेंटेशन हुआ, तमाम ऐसे हैं जहां कई कारणों से हुए, कई जिन्होंने लॉकडाउन वायलेशन किया उनके ऊपर मुकदमे नहीं हुए, कई ऐसे लोग हैं जो अपने ज़रूरी काम से भी बाहर निकले उनके ऊपर भी मुकदमे दर्ज हुए। दूसरा, जितने मुकदमे दर्ज हुए हैं उससे ऑलरेडी दो महीने से कोर्ट्स बंद हैं, पहले के इतने पेंडिंग मुकदमे हैं, उसके बाद ये सारे मुकदमों की भी सुनवाई होगी, तो एक अनड्यू प्रेशर भी बहुत बढ़े।
एशिया का सबसे बड़ा हाईकोर्ट इलाहाबाद में मौजूद है। बावजूद इसके सबसे ज्यादा लंबित केस वाले राज्यों की लिस्ट में उत्तर प्रदेश पहले पायदान पर है। जजों की कमी के चलते लाखों केस अदालतों की चारदीवारी में वर्षों इंसाफ का इंतजार करते हैं। हाईकोर्ट के वकील प्रिंस लेनिन का कहना है कि अगर लॉकडाउन में आए मुकदमों की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में हो तो न्यायपालिका के लिए बड़ी राहत हो सकती है।
ये जो केसेस की जो बाढ़ कोर्ट के खुलने के बाद आएगी उस पर कोर्ट को थोड़ा सा इसमें एक फास्ट ट्रैक अप्रोच करनी पड़ेगी, जिससे कि जल्द से जल्द ऐसे केसेस को निपटाया जा सके और जो लोगों की खासतौर से जिनके व्हीकल्स कोर्ट में के जो जमा हैं उनको कोर्ट के ऑर्डर्स के द्वारा जल्द से जल्द रिलीज़ किया जा सके।
उत्तर प्रदेश में जजों की कमी जनता और न्यायपालिका दोनों के लिए परेशानी पैदा करती है। एशिया के सबसे बड़े इलाहाबाद हाई कोर्ट होने के बावजूद दो हज़ार अठारह तक जजों के चौवन पद खाली थे, जिस वजह से एक जज को रोज पचास से लेकर चार सौ मुकदमों की सुनवाई करनी पड़ी है। दो हज़ार अठारह में इलाहाबाद हाई कोर्ट में न्यायाधीशों के एक सौ साठ पद स्वीकृत थे, जिसमें साल दो हज़ार अठारह में सिर्फ एक सौ छह जज ही कार्यरत थे। जजों की कमी के चलते उत्तर प्रदेश में लंबित मामलों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। लॉकडाउन के चलते दो महीने कोर्ट के दरवाजे बंद है, जिस कारण पेंडिंग केस की संख्या में भारी इजाफा हुआ। साल दो हज़ार अठारह तक इलाहाबाद हाई कोर्ट में सात लाख तीस हजार तीन सौ पांच मुकदमे पेंडिंग थे। वहीं पूरे उत्तर प्रदेश में साल दो हज़ार अठारह तक चौहत्तर लाख अठहत्तर हजार तैंतालीस केस लंबित थे। अगर देश के पैमाने पर लंबित केसों की संख्या देखें तो आंकड़े भयावह करने वाले हैं। आर्थिक सर्वे दो हज़ार अठारह उन्नीस के मुताबिक लंबित मामलों में से सतासी दशमलव पाँच चार फीसदी मामले निचली अदालतों में हैं। सबसे ज्यादा लंबित मामले यूपी, बिहार और पश्चिम बंगाल में हैं। जजों की कमी और केस पेंडिंग होने से न्याय प्रक्रिया में भी देर लगती है, जिस वजह से और केस बढ़ जाते हैं। पूरे देश में साल दो हज़ार सत्रह में दो दशमलव आठ सात करोड़ मुकदमे अदालतों में लंबित थे। साल दो हज़ार अठारह में एक दशमलव पाँच करोड़ नए मुकदमे सामने आए। जजों की कमी के चलते एक करोड़ तैंतीस लाख मामलों को ही निपटाया जा सका, जिसके चलते साल दो हज़ार अठारह में तीन करोड़ से ज्यादा केस पेंडिंग हो गए। ये जजों की कमी का ही कारण है कि न्याय प्रक्रिया के मामलों में अमेरिका और यूरोप का रिकॉर्ड भारत से बहुत अच्छा है। भारत में एक मुकदमा निपटाने में यूरोप अमेरिका से छह गुना ज्यादा का समय लगता है। Bureau report, R nine.